अस्सलाम वालेकुम मेरे खूबसूरत साथियों, खुश आमदीद करती हूँ maerahealth&lifestyle channel पर। मेरा आज का वीडियो ब्यूटी से रिलेटेड वीडियो है और आज का मेरा टॉपिक है बाल। गर्मियों का मौसम आ चुका है, सबको <laughs> पता है कि अब तो लू भी चलनी स्टार्ट हो गई है। यूपी में तो इस समय हाई अलर्ट चल रहा है कि बहुत ज़्यादा लू लू बढ़ चुकी है, आ चुकी है। तो बॉडी पे तो इफ़ेक्ट पड़ता ही पड़ता है और उसके साथ ही साथ आपके बालों पे भी इसका बहुत बुरा असर आता है। रूखे रूखे से सूखे अजीब से बाल हो जाते हैं, तो चमक तो पता नहीं कहाँ खो जाती है, समझ में ही नहीं आता, क्योंकि इस समय काफ़ी जो बच्चों के भी स्कूल कॉलेजेस हैं और आने वाले टाइम में वो जाएंगे, जो वर्किंग हैं, बाल बहुत ख़राब हो जाते हैं। तो आज मैं लाई हूँ आपके लिए एक बहुत ही अच्छा सा डीआईवाई जो आपके बालों में खोई चमक लौटाएगा, मजबूती देगा और उनको स्ट्रेट करने का काम करेगा। तो शुरू करते हैं अपना डीआईवाई बनाना। तो इसके लिए जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है चावल। अब मैं आपको यहाँ बता रही होगी कि आपने चावल भी कौन से लेने हैं। आप बासमती चावल मत लीजिएगा, आप खुद सोचिए बासमती चावल में स्टार्च तो होता नहीं, और अगर हम चावल से अगर अपना फेस के लिए मास्क बना रहे हैं या बालों के लिए मास्क बना रहे हैं तो हमें उसके स्टार्च की सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि उसी में वो चीज़ है जो हमें चाहिए, ठीक है। तो बासमती चावल मत लीजिएगा, जो मार्केट में थोड़ा सा मोटा चावल मिलता है उसको रखा कीजिए, उसी का जो आपके ऊपर रिज़ल्ट आएगा बालों पे या फेस पे तो वो बेस्ट आता है। तो फिर आप थोड़ा सा मोटा चावल लीजिए। मैंने रात में दो कटोरियों में दो दो चम्मच अलसी और एक कटोरी में दो चम्मच चावल मैंने भिगो के रख दिया। आप इसको ओवरनाइट सोक करना चाहें तो बेस्ट है, और अगर आप थोड़ी देर के लिए सोक करना चाहती हैं कि बस हम कुछ देर के लिए आधा एक घंटा के लिए सोक करेंगे काम हो जाएगा, तो फिर आप वो भी करना चाहें तो कर सकती हैं। लेकिन बेस्ट रहता है कि आप ओवरनाइट सोक कर दें तो बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिल जाते हैं उनको, उसमें उनका सारा आ जाता है, जो कुछ भी <laughs> उनमें खूबी होती है वो सब पानी में आ जाएगी। नेक्स्ट मॉर्निंग उठें, उसको अब एक आपने जिसमें पकाना है, सबसे पहले मैंने अलसी को, फ्लैक्स सीड्स को, इसका मैंने जेल बनाना है। तो फिर जो मैंने दो चम्मच अलसी भिगोई थी उसको आप अपने सॉस पैन में डाल लीजिए और उसमें दो कटोरी पानी जिसमें मैंने फुलाया है उसी में मैंने दो कटोरी पानी लेके उसको थोड़ा सा डाल दिया और मैंने उसको ढक दिया। जब ध्यान रखना है आपको कि जब उसमें से पकने लगे तो उसको आप हिलाते चलाते रहें और देखें जब वो बहुत ही मिल्की वाइट हो रहा है जेल आपका देखेंगे जब वो वाटर जो उसका है बॉयल होने पे जब वो मिल्की वाइट होने लगे, आप उसको तब अपने स्ट्रेनर में आप उसको छान लें। आप ये कोशिश ना करें कि वो गैस पे ही गाढ़ा हो जाए, यहीं पे सब लोग गलती करते हैं। उसके बाद वो इतना थिक हो जाता है, जब वो गर्म में उतना थिक है, आप उसको जब छानेंगी ना, ठंडा होगा वो और थिक हो जाएगा। तो जब वो मिल्की वाइट होने लगे तब आप उसको छन्नी में छान लीजिए। बड़े आराम से आपको वाटरी लगेगा, आपको लगेगा मेरा तो ख़राब हो गया, ये कैसा हो रहा है। लेकिन आप ध्यान दीजिए, मेरे उस वीडियो में मैंने उसको शूट किया है, कितना वाटरी सा हो रहा है ना। लेकिन उसके बाद आप आगे देखेंगी कि जैसे जैसे टाइम बीता है वो थिक होता जाता है। तो इसलिए चिंता मत कीजिएगा। बस पहचान यही है इसकी कि आप देखें कि जब वो आ, मिल्की हो रहा है आप तब छान लें। फिर चावलों को चढ़ा दें। अब चावल भी जब हो जाएं, पक जाएं पूरे आपके उसमें से दबा के देखिए प्रेस करके कि हाँ वो अच्छे से हो रहे हैं। आप उनको भी छान लीजिए, उनका भी पानी अलग कर लीजिए और चावल अलग कर लीजिए। चावल का पानी फेंकिएगा नहीं, वो बहुत ज़रूरी है। अब इसके पहले आप फ्लैक्स सीड का आपने निकाल ही लिया है जेल। अब आप चावलों को डालिए उसमें ग्राइंडर में अपने, और थोड़ा सा उसमें चाहें तो आप चावल का पानी डालें या फिर आप flaxseed gel ही डाल के उसको पीसें, वो बहुत स्मूथ हो जाए। और ध्यान रखिएगा चावल आपके बहुत पतले मत कर दीजिएगा, अब पतले हो जाएंगे तो फिर वो आपका मास्क बन नहीं पाएगा बालों के लिए, ठीक है। तो उसको थोड़ा सा थिक रखिएगा। जितना भी flaxseed gel लगता है आप flaxseed gel ही डालिएगा, तो वो अच्छा सा पेस्ट सा बन जाए, उस पर उसको निकाल लीजिए। अब आप क्या करेंगी, उसको देखेंगी कंसिस्टेंसी। सारा flaxseed gel मिक्सी में ही मत डालिएगा, ग्राइंडर में ही। जब वो आ जाए आप अपने बोल में निकालिए, फिर उसमें आप flaxseed gel डाल के उसको मिक्स कीजिए। उसके बाद आपको सबसे मेन इंग्रेडिएंट क्या लेना है, कोकोनट ऑयल। वो जो आप देख रहे हैं वो मैंने कोकोनट ऑयल लिया है, वो कोल्ड प्रेस्ड है कोकोनट ऑयल। वो मेरे लिए बहुत अच्छा है, मैंने उसको ट्राई किया है, बहुत बेस्ट है। तो आप उसका एक दो चम्मच उसमें flaxseed gel और कोकोनट ऑयल भी दो स्पून, दो टेबल स्पून डाल लीजिए, ठीक है। उसके बाद उसको मिक्स करिए। मैंने उसको स्टोर करके रख लिया क्योंकि जब मैंने बनाया था, ये रमज़ान से स्टार्टिंग की बात है, थोड़ा सा बारिश वारिश हुई थी, तो तब मैं बना रही थी कि मैं रमज़ान के बीच में उसको डाल लूँगी क्योंकि मैं रोज़े रखूँगी तो मेरे पास टाइम नहीं होगा। लेकिन आप सभी को पता है कि मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी और इसमें भी मैं स्वेटर पहने हुए हूँ, तो मैं इसको आज पूरा कर रही हूँ।
अब आप इसको, जब आप इसको अपने यूज़ करना हो तो फिर आप इसको निकालें, हाथ में लें और अपने बालों में अच्छे से लगा लें। आप शैम्पू करने से तकरीबन एक घंटा पहले इसको लगा लें, एक घंटा इसको अपने सर में रहने दें। शावर कैप से या आप जैसे आप इसको ढकना चाहें आप ढके रहें, अच्छा ऐसा इफ़ेक्ट आ जाएगा इसमें। बिल्कुल एक आधा घंटा काफ़ी है आपके लिए, ठीक है। उसके बाद आप माइल्ड शैम्पू से अपने बाल धोएं। माइल्ड शैम्पू से जब आप बाल धो लेंगी उसके बाद देखेंगी बाल कितने अच्छे हो गए। अगर आप कोई रिंस भी अच्छा लगाना चाहती हैं आप लगा लें, अदरवाइज़ किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि राइस जो है आपके बालों के लिए बेस्ट है, फ्लैक्स सीड वो भी बेस्ट है। तो आप इसको ट्राई करके देखें, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और इसको आप हफ्ते में तकरीबन दो बार तो ज़रूर ट्राई करें। आप इसको हफ्ते में दो बार ट्राई करके देखें कैसा रिज़ल्ट मिलता है, आपको बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि मैं इसको <laughs> लगाती हूँ। और जो रेसिड्यू बचे हुए हैं आपके चावल का पानी का और फ्लैक्सीड का जेल तो आपने निकाल लिया, बीज जो बचे हैं उसका टॉपिक नेक्स्ट में मैं बताऊंगी कि आपको कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं करनी है। मैं हर चीज़ का आपको कुछ ना कुछ उसमें मैं मास्क बता सकती हूँ आपको, हेयर मास्क, फेस मास्क, ठीक है। तो उसको सीड्स को और चावल का जो पानी उसको फेंकिएगा नहीं। ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी इसलिए उसको हम नेक्स्ट में बताएंगे। तो चलिए, खुदा करे आपका ये बहुत अच्छा बने। जितने मैंने टिप्स दिए हैं उनका ध्यान रखिएगा कि मिल्की वाइट होने पर ही आप उसको छान लें, बहुत गाढ़ा मत करें। और कोकोनट ऑयल मस्ट है, ज़रूर डालें। और खुदा करे ये आपका बहुत अच्छा बने और आपके बाल बहुत अच्छे थिक और हैवी हो जाएं और वॉल्यूम आए उनमें और झड़ें बिल्कुल नहीं। और मेरे तो मुझे बहुत फ़ायदा मिला, आपको भी मिले। चलिए मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम।